नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इको वर्सेस ECG के बारे में, मतलब Echocardiogram एंड Electrocardiogram के डिफरेंस के बीच में हम जानेंगे कि ये दोनों क्या होता है। एक्चुअली काफ़ी लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है कि ECG क्या होता है और इको क्या होता है। दोनों के नाम थोड़े से मिलते जुलते हैं, शायद इस वजह से थोड़ी कन्फ्यूजन हो जाती है। तो आज के अपने इस वीडियो में हम इसी के डिफरेंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इनको कब करवाया जाता है, इनसे इनका जो रिज़ल्ट आता है उसको कैसे इंटरप्रेट किया जाता है और बाकी डिटेल्स के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं इसी तरह आप तक अलग अलग मेडिकल इन्वेस्टिगेशंस और टेस्ट की जानकारियाँ पहुँचाती रहूँ। तो शुरू करते हैं सबसे पहले ECG के साथ। ECG यानी कि Electrocardiogram, ये एक तरीके का स्पेशल टेक्निक होता है जो कि हार्ट की फंक्शनिंग के लिए, उसकी मॉनिटरिंग के लिए किया जाता है। ECG मशीन जो होता है हमारे हार्ट के इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज़ को जांचता है, उसको मेजर करता है। एक्चुअली क्या होता है कि जब भी हमारा हार्ट, जब भी जो हमारे हार्ट में बीट होता है, जब भी हमारा हार्ट बीट करता है तो एक इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट होता है जो कि हमारे हार्ट को, हमारे हृदय को जो ब्लड पंप करना है उसमें मदद करता है। तो इस मशीन के द्वारा उसी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, उसी इलेक्ट्रिकल इम्पल्स को जांचा जाता है और देखा जाता है कि हमारा जो हार्ट है वो अच्छे से फंक्शन कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसका जो हम इमेज फॉर्म करते हैं, एक्चुअली ये एक ग्राफ फॉर्म में बनाया जाता है। जो ये इम्पल्स है, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स है, जो एक्टिविटी है हार्ट की इलेक्ट्रिकल, उसको वेव्स के फॉर्म में चार्ट पे प्लॉट किया जाता है और उसको फर्दर पढ़ा जाता है, उसकी जो इमेज आती है और उसी के हिसाब से उसकी डायग्नोसिस दी जाती है। जो वेव मैंने बताया आपको, जो वेव फॉर्म होता है उस पर जो आता है चार्ट में, उससे देखा जाता है कि जो हार्ट बीट है वो इरेगुलर है या फिर कंसिस्टेंट है या रेगुलर है या फिर नॉन स्टैंडर्ड है। उसी के हिसाब से बताया जाता है कि जो हमारा हार्ट है वो हेल्दी है या नहीं। तो इस टेस्ट को करवाने का पर्पस जो होता है वो ये होता है कि हार्ट की फंक्शनिंग को चेक करना, वो हेल्दी है या नहीं, उसकी जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है, जो हार्ट बीट कर रहा है, जो उसकी रिदम है वो सही है या नहीं। अब जानते हैं हम इको या फिर Echocardiogram के बारे में। ये एक लाइव इमेजिंग टेक्निक है। ये भी एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल टेक्निक है जिसमें कि साउंड वेव्स को यूज़ करते हैं और जो हार्ट है और उसकी वॉल्व्स हैं उसका इमेज तैयार किया जाता है और उसको देखा जाता है और उसके द्वारा जो हार्ट है या फिर हृदय है उसकी फंक्शनिंग को जांचा जाता है कि वो ठीक है या नहीं, हमारा हार्ट हेल्दी है या नहीं। ये अल्ट्रासाउंड के जैसा होता है, कई लोगों ने अल्ट्रासाउंड करवाया होगा, वो बिल्कुल उसी के तरह ही किया जाता है। इस टेस्ट के द्वारा, इस इन्वेस्टिगेशन के द्वारा हम हार्ट की फंक्शनल डेटा के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं।
जो ECG है उसमें क्या किया जाता है कि चेस्ट पे कुछ स्टिकी पैचेस हैं या फिर पैड्स हैं जो छोटे-छोटे गोल-गोल आते हैं जिनमें तार लगा हुआ आता है, उनको चेस्ट पे जो रेलेवेंट जगहें हैं जहाँ पे हमें चेक करना है वहाँ पे चिपकाया जाता है और उसको सेंसर और मॉनिटर के द्वारा जोड़ा जाता है। उसके बाद उस मशीन के द्वारा जो उसकी हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है इन पैचेस के थ्रू, इन वायर्स के थ्रू उस मॉनिटर पे आता है और फिर उसका ग्राफ जो मैंने बताया था कि उनका जो वेव्स होता है वो ग्राफ के रूप में प्लॉट हो जाता है, बन जाता है और उसी ग्राफ को फिर आगे पढ़ा जाता है। और Echocardiogram में क्या किया जाता है कि जो चेस्ट है उस पर एक जेल होता है उसको लगाया जाता है और ट्रांसपेरेंट जेली जैसा होता है मटेरियल, उसको लगाया जाता है और एक प्रोब होता है जो कि वो भी मॉनिटर से कनेक्टेड होता है, उसको फर्दर जो भी चेस्ट का जो रिक्वायर्ड जगह है उस वहाँ पे मूव किया जाता है, वहाँ पे उसको चलाया जाता है और उसके हिसाब से जिस भी जगह की हमें रिक्वायर्ड जानकारी जो हमें चाहिए होती है वो ली जाती है और उसका इमेज फॉर्म किया जाता है, फर्दर उसी इमेज को पढ़ा जाता है। जो ECG है वो इको से थोड़े कम समय में हो जाता है, इको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसीजर होता है। अब जानते हैं कि ये दोनों टेस्ट या इन्वेस्टिगेशन कब करवाया जाता है। तो जो ECG है वो अगर देखा जाता है, अगर डॉक्टर सस्पेक्ट करते हैं कि कोई हार्ट अटैक या फिर हार्ट स्ट्रोक से जुड़े उनको कोई साइंस और सिम्टम्स नज़र आते हैं तो ये टेस्ट करवाया जाता है, ये इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। मेजर सर्जरीज़ के पहले भी ये इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। उसके अलावा कुछ ऐसे कंडीशन जो कि हार्ट पे प्रेशर डाल रहे हैं, स्ट्रेस डाल रहे हैं, जैसे कि हाइपरटेंशन हो सकता है, उस कंडीशन में भी ये टेस्ट करवाया जाता है। साथ ही साथ अगर कोई फैमिली हिस्ट्री है हार्ट अटैक या इस तरह की कोई भी, उस कंडीशन में भी ये इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। साथ ही साथ कुछ एक सर्टन एज के बाद रूटीन हेल्थ इन्वेस्टिगेशन के तौर पे भी ये टेस्ट करवाया जाता है। उसके अलावा इको कब करवाया जाता है? अगर हार्ट से रिलेटेड किसी डिजीज़ के बारे में सस्पेक्ट कर रहे हैं तो हार्ट के उस डिजीज़ को कंफर्म करने के लिए, उसको डायग्नोस करने के लिए टेस्ट, ये इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। साथ ही साथ अगर कोई कंजेनाइटल बर्थ डिफेक्ट है उसके बारे में हम सस्पेक्ट कर रहे हैं तो भी ये टेस्ट करवाया जाता है। उसके अलावा अगर हार्ट के चैम्बर या वॉल्व में हम कोई दिक्कत सस्पेक्ट कर रहे हैं तो भी ये टेस्ट, ये इन्वेस्टिगेशन करवाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको ECG और इको के बारे में डिटेल जानकारी दी और उम्मीद करती हूँ कि अब आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है इस दोनों इन्वेस्टिगेशन को लेके काफ़ी बढ़ गई होगी। उसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई क्वेरीज़ हैं इससे रिलेटेड या फिर आप कोई और सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।